फिर इसके बाद जब मेरे पास ये आया, मैंने फिर किताब लिख दी इसकी, तब हमने हाई कोर्ट में पिटिशन डाला, फिर वो पिटिशन ncert के पास गया, jnu में गया, फिर वहाँ से जो आंसर हमारे पास आया, अब मैं ये वो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। यहाँ पे उन्होंने क्या किया, मैंने, हमने कहा था कि आप rigved की सारी वर्सेस बताइए जो आप इसको सपोर्ट करते हैं, तो उन्होंने ये हमें एक rigved की ऋचा कोट करके बताई है, दूसरे मंडल में से ग्यारहवें सूक्त की पहली ऋचा है। और कमाल की चीज़ ये है कि इसके लिए उन्होंने हमारे देश के किसी ऑथर को यूज़ नहीं किया हुआ, ये आर टी एच ग्रिफिथ ने जो आज से लगभग डेढ़ सौ साल पहले, सवा सौ साल पहले ट्रांसलेशन की थी, उसको यूज़ कर रहे हैं। अब इसमें आपको ना तो कहीं गुलामी शब्द मिलेगा, ना दास, ऐसा कोई शब्द आपको यहाँ पे मिलेगा नहीं। तो उन्होंने किया क्या, ये नीचे आप पैराग्राफ देख लें, the term translated for lord is the epithet Jeet, कि जो जीत है हमने उसको लॉर्ड में कन्वर्ट कर दिया, मीनिंग कॉन्करर। दस Narjit, Urvarajit, Apijit etcetera convey the sense of conqueror of people. अब नरजीत को उन्होंने बोल दी, यहाँ बोल दिया कॉन्करर ऑफ पीपल, लेकिन वहाँ बोल दिया कैप्चर पीपल। उर्वराजित फर्टाइल लैंड को जीतने वाला, अपजीत यानी पानी को जीतने वाला। In other words acquiring resources through battle और warfare is indicated by the verse. तो आप देखिए क्या कर रहे हैं ये, संस्कृत को पहले किसी मूर्ख कॉलोनियलिस्ट ने ट्रांसलेट किया इंग्लिश में, फिर उस इंग्लिश के अर्थ का अनर्थ बनाते हैं कि एक्वायरिंग रिसोर्सेज है तो उससे इंडिकेट होता है कि लोगों को कैप्चर करते थे, उनको गुलाम बनाते थे। अच्छा, फिर आगे बोलते हैं द सेम हिम कॉन्टिन्यूज। फिर आगे आप देखेंगे यहाँ फिर से कोई दास प्रथा, कोई ऐसी चीज़ आपको नहीं दिखाई दे रही। लास्ट में उन्होंने लाइन ऐड कर दी, this justifies the statement made in the text book. तो इस तरह पूरे के पूरे झूठ के आधार पर हिस्ट्री पढ़ा रहे हैं ये लोग। आगे चलिए, फिर जो मैंने एक और ऑब्जेक्शन उठाया था कि some of the wealth that was obtained was kept by the leaders etcetera, कि जो लीडर्स को दे देते थे और फिर पुरोहितों के साथ बांट लेते थे। अब हमने पूछा कि आप किस आधार पे ये बोल रहे थे कि वो लोग गुलाम बनाते थे और फिर धन आपस में बांट लेते थे, तो इसमें उनका कहना है in the Rigveda Agni is frequently compared to the priest, इसलिए हमने, और फिर these analogies provide the basis for inference about the practices prevalent at that time.
तो किस तरह से हमारे ही ग्रंथों को तोड़ मरोड़ के उनके अलग अलग मीनिंग निकाल के फिर मीनिंग का मीनिंग, फिर उसका इन्फ्रेंस और फिर उस इन्फ्रेंस से रिजल्ट निकाल के बच्चों को पढ़ाते हैं। फिर ये एक बहुत बड़ी ऋचा उन्होंने एक और पेश की। मैं पूरी तो पढ़ने लगेंगे तो बहुत समय लग जाएगा, लेकिन आप अभी मैं इतना बता सकता हूँ कि इसमें कोई slavery, कोई गुलामी, कोई दास प्रथा का एक शब्द कहीं भी नहीं आता, इवन उनकी ट्रांसलेशन में भी नहीं आता। तो अब यहाँ कह रहे हैं the hymn indicates that Indra, who is regarded as a warrior, will enable the invokers to win wealth and battle and give them a share in it. इसलिए हमने बोल दिया कि वो आपस में बांटते रहे होंगे इस तरह से धन को। फिर अच्छा, ये अभी तक जो मैंने आपके साथ शेयर किया ये था rigved के बारे में या वेदों के बारे में। अब इसके ठीक विपरीत जब हमारे देश से बाहर के मज़हब की बात आती है तब क्या करते हैं, अब उस पर ध्यान दीजिए। ये पेज नंबर तिरपन है ग्यारहवीं क्लास का, सॉरी, इसमें ये नीचे वाला एक पैराग्राफ देखिए आप। ऐसे धर्म जो अलग अलग भाषाएं बोलने वाले विभिन्न नृजातीय उत्पत्ति के लोगों को आकर्षित कर सकते थे, विशाल साम्राज्य निर्माण की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण थे। ये ईसाई धर्म और इस्लाम धर्म के विषय में भी सत्य था। तो इस्लाम और ईसाइयत ऐसे रिलीजन्स हैं जो अलग अलग भाषाएं बोलने वालों को आकर्षित करते थे, उनको अच्छे लगते थे। लेकिन हमारे देश में जो अलग अलग भाषाएं बोली जाती हैं उनको आपस में लड़ाने के लिए किस तरह से प्रोत्साहित किया जा रहा है वो हमने कल शेयर किया था। या ठीक उससे उल्टा किया जाता है जब उन मज़हबों की बात आती है जो हमारे देश से बाहर के थे। अब ये पेज नंबर अट्ठासठ है, इसमें तीन चार लाइनें शेयर करता हूँ मैं आपके साथ। भूमध्य सागर और निकटवर्ती पूर्व पश्चिमी एशिया दोनों ही क्षेत्रों में दासता की जड़ें बहुत गहरी थीं और चौथी शताब्दी में ईसाई धर्म ने राज्य धर्म बनने के बाद भी इस गुलामी की प्रथा को कोई गंभीर चुनौती नहीं दी। अब अगर आप ये चार लाइनें पढ़ेंगे तो क्या मैसेज जाता है कि बड़ा ही घटिया समाज था जिसमें गुलामी फैली हुई थी और ऐसे घटिया समाज में अब ईसाई धर्म का उदय होता है, लेकिन उसने भी कोई गंभीर चुनौती नहीं दी। इसे दो मतलब निकलते हैं। पहला ये कि ईसाई जो धर्म तो कहना नहीं चाहिए, मज़हब है, वो slavery के या दास प्रथा के अगेंस्ट है और उन्होंने ट्राई तो किया लेकिन वो इसको गंभीर चुनौती दे नहीं पाए।
फिर जब इस्लाम का वर्णन आता है तो ये पेज नंबर 79 या नवासी है। इसमें देखिए, सॉरी, सन 612 के आसपास पैगंबर मोहम्मद ने अपने आप को खुदा का संदेशवाहक घोषित किया, जिन्हें यह प्रचार करने का आदेश दिया गया था कि केवल अल्लाह की ही इबादत यानी आराधना की जानी चाहिए। इबादत की विधियाँ बड़ी सरल थीं, जैसे दैनिक प्रार्थना। अब कल वाला आप याद रखिएगा, वर्च्यू वर्ड्स कैसे कैसे चले आएंगे जी। बड़ी सरल थीं, जैसे दैनिक प्रार्थना और नैतिक सिद्धांत जैसे खैरात बांटना और चोरी ना करना। पैगंबर मोहम्मद ने बताया कि उन्हें आस्तिकों के ऐसे समाज की स्थापना करनी है जो सामान्य धार्मिक विश्वासों के ज़रिए आपस में जुड़े हुए हों। इस समाज के लोग ईश्वर के सामने और अन्य धार्मिक समुदायों के समक्ष धर्म के अस्तित्व में अपना विश्वास प्रकट करते थे। पैगंबर मोहम्मद के संदेश ने मक्का के उन लोगों को विशेष रूप से प्रभावित किया जो अपने आप को व्यापार और धर्म के लाभों से वंचित महसूस करते थे और एक नई सामुदायिक पहचान की बाट देखते थे। जो इस धर्म सिद्धांत को स्वीकार कर लेते थे उन्हें मुसलमान कहा जाता था। उन्हें कयामत के दिन मुक्ति और धरती पर रहते हुए समाज में संसाधनों में हिस्सा देने का आश्वासन दिया जाता था। मुसलमानों को शीघ्र ही मक्का के समृद्ध लोगों के भारी विरोध का सामना करना पड़ा, जिन्हें देवी देवताओं का ठुकराया जाना बुरा लगा था और जिन्होंने नए धर्म को मक्का की प्रतिष्ठा और समृद्धि के लिए खतरा सम-, समझा था। यहाँ सारा कुछ पॉजिटिव है, सारा कुछ बड़ा अच्छा अच्छा है कि इस्लाम में भी बहुत अच्छाइयाँ हैं। और ये पेज हमने कल देख लिया था कि किस तरह से इस्लाम का महिमा मंडन किया गया था, तो आज मैं इसे रिपीट नहीं कर रहा हूँ, इसको मैं स्किप कर देता हूँ। अब ये अगर तो सारा कुछ वास्तविक है तो हमें इसे एक्सेप्ट करना चाहिए, लेकिन अब हम इनके जो मूल ग्रंथ हैं उन पे एक नज़र डाल लेते हैं। ये सबसे पहला एग्जाम्पल जो मैं ले रहा हूँ ये बाइबल में से ले रहा हूँ। बाइबल में एक किताब है एक्सोडस नाम की, जिसका 21वां चैप्टर है ये। तो इसे आप देखें। If you buy a Hebrew slave he is to serve for 6 years, set him free in the seventh year and he will owe you nothing for his freedom. If he was single when he became your slave and then married afterwards, only he will go free in the seventh year. यानी उसकी पत्नी नहीं जा सकती। But if he was married before he became a slave, then his wife will be freed with him. If his master gave him a wife while he was a slave and they had sons and daughters, then the man will be free in the seventh year, but his wife and children will still belong to his master. But the slave may plainly declare, I love my master, my wife and my children. I would rather not go free. If he does this, his master must present him before God. Then his master must take him to the door and publicly pierce his ear with an awl. After that, the slave will belong to his master forever.
आप देखिए कि जिस मज़हब को ये बता रहे हैं कि वो गुला, गुलामी की प्रथा को चुनौती दे रहा था, ये उसके अंदर लिखा है कि आप गुलाम बना के रख सकते हैं, छः साल बाद सातवें साल छोड़ सकते हैं, लेकिन अगर उसको पत्नी मिली और बच्चे मिले हैं तो वो परमानेंटली गुलाम रहेंगे, जो अगर मालिक ने शादी करवाई है, क्योंकि वो मालिक की प्रॉपर्टी है। और फिर वो गुलाम अगर नहीं उनको छोड़ के जाना चाहता तो वो भी गुलाम रहेगा। दूसरा एग्जाम्पल लेता हूँ एक्सोडस चैप्टर 21 में से। When a man sells his daughter as a slave, आपको कल्पना ही करके देखना है जी कि हमारे ग्रंथ में अगर ऐसा एक सेंटेंस लिखा भी होगा तो हम उसको कभी एक्सेप्ट नहीं करेंगे, लेकिन ये उनका ग्रंथ है। When a man sells his daughter as a slave, she will not be freed at the end of six years as the men are. If she does not please the man who bought her, he may allow her to be bought back again. But he is not allowed to sell her to foreigners, since he is the one who broke the contract with her. And if the slave girl's owner arranges for her to marry his son, he may no longer treat her as a slave girl, but he must treat her as his daughter. If he himself marries her and then takes another wife, he may not reduce her food or clothing or fail to sleep with her as his wife. If he fails in any of these three ways, she may leave as a free woman without making any payment. ये आपको बताता है कि किस तरह इंस्टीट्यूशनलाइज्ड है slavery इनके अंदर, क्रिश्चियनिटी के अंदर, कि अपनी बच्ची को भी बेच सकते हैं गुलाम बनाने के लिए। और इसमें इनको कोई डांट नहीं रहा, कोई इनसे घृणा नहीं कर रहा, कोई इनको मना भी नहीं कर रहा है, बल्कि उसको एक्सेप्ट किया जा रहा है। एक्सोडस चैप्टर 21 जो सेंटेंस नंबर 20 और 21 है, When a man strike his male or female slave with a rod so hard that the slave dies under his hand, he shall be punished. If, however, the slave survives for a day or two, he is not to be punished since the slave is his own property. तो आप गुलाम को मारते पीटते हैं, उसको अधमरा कर देते हैं, अगर वो एक दो दिन भी बच जाता है, मान लीजिए दूसरे दिन मर गया, तीसरे दिन मर गया, तो आपको कोई सज़ा नहीं मिलेगी क्योंकि वो आपकी प्रॉपर्टी है। वो मेल है या फीमेल है, दोनों के साथ आप ऐसा कर सकते हैं। इमीडिएटली मर जाता है तो सज़ा मिलेगी, अदरवाइज सज़ा नहीं मिल सकती। एफेशियंस, ये भी बाइबल का ही पार्ट है, चैप्टर नंबर छः सेंटेंस नंबर पाँच। अब इसमें एक मैं आपके साथ यहाँ पर शेयर कर लूँ कि कई बार एक भ्रम फैलाया जाता है कि जो मैंने पिछले एग्जाम्पल दिए थे वो ओल्ड टेस्टामेंट के थे बाइबल में से। ये कहा जाता है कि अब जो न्यू टेस्टामेंट है वो ऐसी बातें नहीं करता, क्रिश्चियनिटी तो उसके अंदर है। हालांकि वो भी गलत है, लेकिन अगर आप न्यू टेस्टामेंट भी देखेंगे तो ये देखिए उसका एग्जाम्पल है, Slaves obey your earthly masters with deep respect and fear, serve them sincerely as you would serve Christ.
तो यहाँ पे कुछ भी slavery, गुलामी के अगेंस्ट नहीं है। हमारे यहाँ तो एक अशोक जो राजा था, जब उसे बुद्धिज़्म समझ में आया तो उसने भी मना कर दिया था कि आप अपने जो नौकर हैं उनको दया से रखो, नौकरों को। वहाँ तो गुलाम की बात भी नहीं हो रही। और यहाँ पर इनके जो एक अकेला ग्रंथ है उसमें ये बताया जा रहा है कि आप गुलाम रख सकते हैं और उसको मार भी सकते हैं, पीट भी सकते हैं। वन टिप वन टिमोथी एक किताब है, उसका चैप्टर नंबर छः, Christians who are slaves should give their masters full respect so that the name of God and his teachings will not be shamed. If your master is a Christian, that is no excuse for being disrespectful. You should work all the harder because you are helping another believer by your efforts. Teach these truths, Timothy, and encourage everyone to obey them. ये भी न्यू टेस्टामेंट में से ही है। अच्छा, अब ये तो हमने डिस्कस कर लिया कि क्रिश्चियनिटी क्या बोलती है। अब ये मैंने कल आपके साथ इस्लाम का एग्जाम्पल शेयर किया था कि किस तरह से जो इस्लाम है वो भी कैसे गुलाम प्रथा को प्रमोट करता है, इसलिए मैं आज इसे रिपीट नहीं कर रहा हूँ, आगे चलता हूँ। इस्लाम की जो सर्वमान्य किताब है कुरान, उसका चैप्टर नंबर आठ है। ये चैप्टर का नाम है अनफाल, और अनफाल शब्दी जो शब्द है अरबी भाषा का शब्द है ये, इसका मीनिंग होता है लूट का माल। जो आप लड़ाई में माल लूटते हो उसके ऊपर ये पूरे का पूरा चैप्टर है कुरान में। अब हमारे समाज में कोई जैन है, बौद्ध है, सिख है, हिंदू है, वो एक कल्पना भी नहीं कर सकते कि इनकी ये जो किताबें हैं उनके अंदर लूट के माल नाम का चैप्टर भी हो सकता है पूरे का पूरा, क्योंकि बताया तो ये जाता है कि होली कुरान है और होली बाइबल है, लेकिन आप इनको पढ़ के देखिए। ए मोहम्मद, मुजाहिद लोग, मुजाहिद का मतलब होता है जो जिहाद करते हैं, यानी जो गैर मुसलमानों को मारने वाले हैं, उनको मारते हैं, उनसे लड़ते हैं, तुमसे गनीमत के बारे में सवाल करते हैं। गनीमत अनफाल का ही दूसरा नाम है कि जो माल आप लूट के लाए हैं उसे गनीमत कहा जाता है। तुमसे गनीमत के बारे में सवाल करते हैं कि क्या हुक्म है। कह दो कि गनीमत अल्लाह और उसके रसूल का माल है, तो अल्लाह से डरो और आपस में सुलह रखो, और अगर ईमान रखते हो तो अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म पर चलो। मोमिन तो वे हैं कि जब अल्लाह का ज़िक्र किया जाता है तो उनके दिल डर जाते हैं, और जब उन्हें उसकी आयतें पढ़कर सुनाई जाती हैं तो उनका ईमान और बढ़ जाता है और वे अपने परवरदिगार पर भरोसा रखते हैं। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ जी आपको कि यहाँ पर लूट, काफिरों को लूटने का एकदम क्लियर कुरान में वर्णन आ जाता है, लेकिन ये हमारे बच्चों को कहीं नहीं बताया जाता। लेकिन vedas में जहाँ पर लूटने का, गुलाम बनाने के बारे में कोई रेफरेंस नहीं है, वहाँ पर उनको वो पढ़ाया जा रहा है।
आगे ये है उसी अनफाल चैप्टर में ही ये उन कुरान के जो सेंटेंस है उनको आयत कहा जाता है, तो इसकी चालीसवीं आयत है, सॉरी इकतालीसवीं आयत है। और जान रखो कि जो चीज़ तुम कुफार से, काफिर का जो बहुवचन है या प्लूरल है उसे कुफार कहते हैं, और जान रखो कि जो चीज़ तुम कुफार से लूट कर लाओ उसमें से पांचवा हिस्सा अल्लाह का और उसके रसूल का और कराबतदारों का और यतीमों का और मोहताजों का और मुसाफिरों का है। अब इसमें आपको बैकग्राउंड थोड़ी समझनी पड़ेगी। ये एक इन्होंने हमला किया काफिरों के ऊपर, एक कारवां जा रहा था उसे लूट लिया इन्होंने। तो लूटने के बाद इनकी आपस में लड़ाई होने लग गई कि कौन कितना जो पैसा लूट के लाए, कौन किस किसे कितना मिलेगा। तो तब जो इनका ये कुरान वाला जो गॉड है अल्लाह नाम का, उसने ये आयतें भेजी कि तुम्हारे लिए है, तुम इसको लूट पाट के खा सकते हो, लेकिन ध्यान ये रखना है कि इसका 20 परसेंट जो शेयर है वो जो पैगंबर मोहम्मद है उसके लिए अलग से रखा जाएगा। अब क्योंकि इसी किताब को फॉलो किया जाता है तो पैगंबर मोहम्मद के मरने के बाद खलीफा बनते थे, तो जब भी ये जिहाद करते थे, लूट के माल लाते थे, तो 20 परसेंट खलीफा के अकाउंट में रखा जाता था। उसके बाद जब भी लूटपाट मचाई जाती थी, जैसे हमारे देश में भी जो ये गजनवी वगैरह जितने लोग आए थे, वो सेम पैटर्न फॉलो करते थे कि 20 परसेंट खलीफा को भेज देते थे, 80 परसेंट अपने लिए रखा जाता था। फिर उसी आठवें चैप्टर की आयत नंबर सतासठ है, जब तक काफिरों को कत्ल करके ज़मीन में कसरत से खून ना बहा दे, तो ये पैगंबर के बारे में आ रहा है, पैगंबर मोहम्मद के बारे में, तुम लोग दुनिया के माल की तालिब हो और अल्लाह तालिब हिकमत वाला है। कि काफिरों को पकड़ भी लेते हो। अब इसमें हुआ क्या कि ये जिस लड़ाई की मैं रेफरेंस दे रहा हूँ उसमें दो तीन लोग ऐसे थे जो पैगंबर मोहम्मद को पहले मक्का में उसकी निंदा किया करते थे, तो उनको पैगंबर मोहम्मद ने बोल के मरवा दिया। तो फिर वो उसको जस्टिफाई करते हैं कि ये किसी पैगंबर के लिए ठीक नहीं है कि अगर उसने काफिरों को पकड़ लिया तो उनका खून ना बहाया जाए। अब आते हैं ग़ुलाम प्रथा पे। ये कुरान का चैप्टर नंबर चार है, चैप्टर का नाम है अन-निसा और उसकी आयत नंबर चौबीस है। और शौहर वाली औरतें भी तुम पर हराम हैं, मगर वे जो कैद होकर लौंडियों की शक्ल में तुम्हारे कब्ज़े में आ जाएं।
इस सेंटेंस का अर्थ ये है कि जब आप जिहाद करने जाते हो तो जो शादीशुदा महिलाएँ हैं उनके साथ तुमने व्यभिचार नहीं करना, लेकिन अगर तुम्हारे कब्ज़े में आ जाती हैं, जो लौंडी शब्द है एक्चुअली जो इसका अरबी जो एक्सप्रेशन है वो है माँ मलकत अयमानुकुम, जिसे इंग्लिश में बोला जाता है what your right hand possesses. लेकिन यहाँ हमारे देश में उनके लिए लौंडियाँ शब्द बोल दिया जाता है, मगर वे जो कैद होकर लौंडियों की शक्ल में तुम्हारे कब्ज़े में आ जाएं। यह हुक्म अल्लाह ने तुमको लिख दिया है और इन महरमात के अलावा और औरतें जो और औरतें तुमको हलाल हैं। अब यहाँ देखिए मैंने सर्कल किया हुआ है, फुट नोट है, एक नंबर लिखा है जिस पे। ये फुट नोट क्या है अब वो ये नीचे देखिए आप, यानी दारुल हर्ब की औरतें अगर खाविंद वाली हों तो भी हराम नहीं, जबकि दारुल हर्ब से निकले और उनके साथ खाविंद ना आए तब मुबाह जायज़ हैं। अगर उनके खाविंद भी मुसलमान हो जाएं तो अपनी जोरू ले लें। इसका मतलब है कि आप जाते हो ऐसी जगह पे जिहाद करने जहाँ पर काफिर रहते हैं, आप उनकी महिलाएं उठा लाते हो तो तुम्हारे लिए वो हराम नहीं है, तुम उनके साथ व्यभिचार, उनके साथ जो तुम बदतमीज़ी करना चाहते हो कर सकते हो। फिर अगर उनके पति पीछे पीछे आ जाते हैं, वो भी मुसलमान बन जाते हैं, तो उनकी जोरू उनको वापस दी जा सकती है, लेकिन वो भी देने वाले की मर्ज़ी है, उसकी कोई बाइंडिंग नहीं है कि उसको देना ही है। ये है इस्लाम में ग़ुलाम प्रथा, लेकिन इसके बारे में हमारे बच्चों को एक शब्द नहीं पढ़ाया जाता। लेकिन rigved जिसमें इस तरह की कोई चीज़ नहीं है उसके बारे में ये पढ़ाया जाता है। आ, मुझे लगता है कि मैंने अपना समय इसमें ले लिया है, तो ये मैंने आपके साथ शेयर इसलिए किया कि हमारे जो टेक्स्ट बुक्स हैं, हम ncert पे विश्वास करते हैं कि एक डेमोक्रेटिक संस्था है जिसे हमारे देश की भलाई के लिए बनाया गया है, और हम अपने बच्चों को जब स्कूल में भेजते हैं तो हमें लगता है कि हम स्कूल पे डिपेंडेंट हैं और वहाँ पर उनको अच्छी अच्छी चीज़ें ही पढ़ाई जा रही होंगी। लेकिन असलियत ये है कि पिछले पंद्रह साल से जो किताबें हमारे बच्चे पढ़ रहे हैं उनमें हमारे देश की सारी परंपराओं को बिल्कुल नीचा दिखाया जा रहा है, झूठ बोल बोल के दिखाया जा रहा है, और जो विदेशी मज़हब हैं उनको बहुत अच्छे से दिखाया जा रहा है, जबकि उनमें जितनी कमियां हैं वो हमारे हमारी परंपराओं पे डाल दी हैं और हमारी अच्छाइयाँ उनमें दिखाई जा रही हैं। ये 180 डिग्री डिग्री का बिल्कुल टर्न है। मैं इसमें कई बार एग्जांपल देता हूँ कि हमारे देश में जिनको प्रोग्रेसिव या लिबरल कहा जाता है, असल में वो बिल्कुल उल्टे हैं, ना तो प्रोग्रेसिव हैं और ना ही लिबरल हैं, वो बिल्कुल किसी को लिबर्टी देते ही नहीं है। लेकिन जिन्हें रूढ़िवादी कहा जाता है वो सबसे ज़्यादा लिबरल हैं। तो सेम काम हमारी किताबों में बीते पंद्रह साल से एक पूरी पीढ़ी निकल चुकी है जिनके साथ ये काम किया जा चुका है। तो जब आप अपने आसपास ऐसे लोग देखते हैं जो अपनी परंपराओं से घृणा करते हैं, आपको पता लगना चाहिए कि यहाँ पर उनका बीज है।
तो मैं इतने से आज इसको बंद करता हूँ, आगे हम क्वेश्चन आंसर्स पे चल सकते हैं।